हाय फ्रेंड्स, मैं हूं मानव, welcome to movie Shuvie करते हैं आपस में पॉजिटिव सा नमस्कार। ये वीडियो बिल्कुल सेंट्रिक है जो मेरे को करीबन पंद्रह दिन से बोल रहे थे कि भाई मैदान का बता दो हमें कि क्या होने वाला है, <laughs> Business Analysis कितने पे प्रॉफिट आएगा नहीं आएगा। कुछ चीज़ों की मैं वेट कर रहा था जिसकी वजह से मैंने नहीं बनाया था। अब क्योंकि क्लैरिटी है किस जोन के अंदर ये जा रही है, कितने पैसे आएंगे, तो अब पूरा एनालिसिस तैयार है। पहले तो मैं आपको बता दूं कि जितनी भी ईद में मूवी रिलीज़ हुई है उसमें से ज़्यादातर जो खान है और स्पेसिफिकली सलमान खान का परचम जो है वो चलता है। सबसे ज़्यादा जो कलेक्शन आज तक कभी भी ईद पे हुई है वो भारत मूवी की हुई है 2019 के अंदर 42.3। रेस 3 2018 के अंदर आई थी, उसने 38.15 करोड़ कमाए थे। सुल्तान ने ऐसी 37.3 करोड़ कमाए थे, मैं जल्दी जल्दी बता रहा हूँ। बजरंगी भाईजान ने भी 36.6 कराए थे। फिर पांचवें नंबर पे शाहरुख खान की मूवी है चेन्नई एक्सप्रेस, अच्छी कॉमेडी मूवी थी, 33.10 करोड़ कमाए थे। एक था टाइगर फिर ईद पे रिलीज हुई थी 32.90। किक अगेन सलमान खान तो thirty twenty eight point nine zero. किसी का भाई किसी की जान जो मतलब ज़्यादातर लोगों को पसंद ही नहीं आई है, twenty five point seven five crore, ज़बरदस्त तरीके की मतलब कलेक्शन के हिसाब से कि मतलब कितना ज़्यादा इंटरेस्ट जनरेट हो जाता है सलमान खान का। बॉडीगार्ड 21.60, उस ज़माने में 2011 के हिसाब से अच्छी <laughs> मूवी थी ये। ट्यूबलाइट जो कि बिल्कुल ही मतलब ओके भी नहीं थी ये, बिल्कुल ही बिलो एवरेज थी, वो 19.10 करोड़ रुपीज़ पे थी। आप ये लगा लीजिए कि सलमान खान का इतना परचम है या फिर इतना क्रेज़ हो जाता है ईद के टाइम के ऊपर कि bade miyan chote miyan इतना शोर मचाने के बाद भी 15.50 करोड़ करती है ग्यारहवें नंबर पे। तो बड़ा क्लियर है कि जब नेक्स्ट ईयर सिकंदर साहब आएंगे, यानी कि सलमान खान आएंगे ईदी देने के लिए, तो बड़े नंबर आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। होपफुली जिस तरीके से उनको प्रेजेंट किया जाएगा वो एक अलग ही अवतार होगा। ठीक है, अब बात करते हैं कि भैया ये मैदान का हुआ क्या और मैदान में आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं from a business analysis perspective. देखो, ये जी स्टूडियो एक दो जने और और बोनी कपूर साहब ने मिलजुल के बनाई है, जिससे ये बात साबित हो जाती है कि ये जो नब्बे करोड़ रुपए के अंदर ये जो मूवी बनी है इसके अंदर मोटे मोटे लेवल पे चालीस चालीस करोड़ रुपए, किसी ने बीस करोड़ रुपए, किसी ने दस करोड़ रुपए करके नाइन्टी करोड़ रुपए का एक कॉर्पस खड़ा किया था। अब मजबूरी इसके अंदर ये है कि क्योंकि तीन चार साल से बन रही थी तो इंटरेस्ट भी लगेगा इसके अंदर, क्योंकि आपकी अपॉर्चुनिटी लॉस है। लेकिन वो मैंने अभी फिलहाल के लिए लगाया नहीं है क्योंकि ये वैसे भी इतने लॉस के अंदर जा रही है, अब इंटरेस्ट लगा दूंगा तो बिल्कुल ही गड्ढे के अंदर चली जाएगी। आ, थोड़ी देर पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसके अंदर आपको बताया था कि आज का डे का एनालिसिस क्या है कि कितना मैदान कमाएगी। तो दो दिन के अंदर मोटे मोटे लेवल पे दस करोड़ रुपए कमाए हैं इसने, तो ज़्यादा कुछ है नहीं। टेन करोड़ रुपीज़ अपने दिमाग में रख लो, नाइन्टी करोड़ रुपीज़ Budget अपने दिमाग में रख लो। अब चलते हैं आगे, इसने कमाई कितनी कर ली है। आ, स्टार गोल्ड ने इसके TV Rights खरीद लिए हैं लगभग लगभग पैंतीस करोड़ रुपए में, वो भी इसलिए मिल गए क्योंकि आ, शैतान बहुत बड़ी हिट थी, उससे पहले दृश्यम थ्री काफ़ी बड़ी हिट थी, आ, भोला ने भी पैसे मोटे मोटे लेवल पे पूरे कर लिए थे, तो फिर आप बेट लगा सकते हैं। तो थर्टी फाइव करोड़ रुपीज़ ये भी कम लगाया है उन्होंने, लेकिन फिर भी थर्टी फाइव करोड़ आ गए। अमेजॉन ने ओटीटी के ऊपर फोर्टी फाइव करोड़ रुपये का बड़ा बेस प्राइस रखा है, कोई ज़्यादा नहीं दिया है। फिर जो थिएटर के जो जी स्टूडियो हैं डिस्ट्रीब्यूटर, उन्होंने बीड़ा उठा लिया जी हम नेशनली इसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। उन्होंने 40 करोड़ रुपए की बोली लगाई। म्यूजिक लगभग लगभग 15 करोड़ रुपए, क्योंकि इसके अंदर ए आर रहमान ने म्यूजिक दिया था और एक गाना जो है वो उसकी काफ़ी ज़्यादा रिपीट वैल्यू हो सकती है, टीम इंडिया है हम, और बाकी इधर उधर से 5 करोड़ रुपए आए होंगे। तो अगर आप टोटल करोगे thirty five plus forty five, eighty, eighty plus forty, one twenty, one twenty plus music के 10 आप लगा लीजिए, वन फिफ्टी, वन फिफ्टी नहीं कितना हो गया, फोर्टी प्लस नहीं तो शुरू से करते हैं, <laughs> thirty five plus forty five, eighty, eighty हो गया, एट्टी प्लस जो आपका थिएटर के 40 हो गए, वो हो गए एक सौ बीस, एक सौ बीस और म्यूज़िक हो गए एक सौ तीस और अदर्स हमने 5 लगाए हैं तो 135 करोड़ रुपए। ओके, कैलकुलेशन एकदम ठीक है क्योंकि स्क्रीन पे नहीं आ रही। तो 135 करोड़ रुपीस टोटल इसने कमा लिए। अब माइनस कर लो 90 से तो आता है 40, कितना करोड़ हो गया ये, 45 करोड़, हाँ 45 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट जो है वो प्रोड्यूसर साहब ने ले लिया, यानी आपस में जितना भी जो भी शेयर होगा बांट लिया, ठीक है। अब बात आती है कि जो जी डिस्ट्रीब्यूटर साहब हैं इनका क्या होने वाला है। जी डिस्ट्रीब्यूटर साहब थोड़ा सा पैसा कमा सकते थे अगर उन्हीं की सिस्टर कंसर्न जी फाइव इसका ओ टी टी के राइट्स ले लेती, वो है नहीं, वो अमेजॉन के पास है, तो इनके पास रिकवरी के लिए एक ही मीडियम है जो कि आपको पता ही चल गया होगा कि थिएटर है। तो थिएटर में तो अभी 10 करोड़ रुपए ही आए हैं। तो जब तक ये 75 करोड़ रुपीस का नेट बिजनेस इंडिया के अंदर नहीं कर रही थी तब तक तो लॉस ही लॉस है, घाटो ही घाटो है। फॉर एग्जाम्पल अगर अभी चार दस करोड़ रुपए आए हैं तो इनकी जेब के अंदर लगभग लगभग साढ़े पाँच करोड़ रुपए ही आए होंगे। साढ़े पाँच की जो जर्नी है वो 75 करोड़ तक जानी है, तो काफ़ी लंबी जर्नी है ये। आ, लगता नहीं कि ये इतनी हो पाएगी। और इसका लाइफ टाइम बिजनेस जो है वो हायर साइड पे 25-30 करोड़ रुपए पे भी नहीं होता हुआ नज़र आ रहा। ये आ, मेरे ख्याल से जितना स्वतंत्र वीर सावरकर जितना बिजनेस मुश्किल से ही टच कर पाएगी। हालांकि ये काफ़ी बेटर मूवी है उससे, आ, पता नहीं लोग क्यों नहीं देखना चाहते हैं, सबको सब कुछ कुछ अलग ही देखना है और अलग की डेफिनेशन जो है ज़्यादातर वो मार धाड़ के जोन के अंदर ही जा रही है, ठीक है। बाकी हम जल्दी मिलेंगे और रिव्यूज़ और अपडेट के साथ। आपके कोई विशेष टिप्पणी है इस एनालिसिस के ऊपर तो सभ्यता के दायरे में कॉमेंट जरूर करिए। I will try to reply. Bye bye.